आज मैं आपके लिए लेकियाई हूं एक ड्रिंक जिसे में ड्रिंक करते हैं और बच्चे मेरे तो घर में बहुत लाई करते हैं आपके बेटे ने बोला हूँ था कि जल्दी से बनाएं ताके उसे पसंद बहुत है तो मैं अपी बनाने लगी थी तो मैं नका चले आपको भी आपको भी साहर लेके आओं और आप भी यह देख ले चोटी सी रेसिपी है लेकर यह के घर में आप बनाएं मार्कीर से क्यों बनाएं जिया लगा हुए अपने घर के ऑच्या लगा है और यह साथ के लिए दृट ने लगाई है और मैंशा आला माशाला बहुत प्राई पहला हुआ है इसका हम बना जूस बीते हैं यह रिया कम आपको चार चम्मच यहने के हमने इसको ग्रैंड करना है यहने के साफ कर के दो के हमने रखा हुआ है इसमें हम डालेंगे शूगर तीन से चार चमच हमने शूगर लिया और यह हमने पहले इसमें पानी डालना थे इसको ग्रेंड करने के लिए माशाला माशाला यह बहुत ही अच्छा याने के हो गया देखने आप और इतनी प्यारी खशबू आ रही है इतनी प्यारी खशबू आ रही है आप जब खुद बनाएंगे तो फिर आपको अंदाज होगा जाहर है यहां के तो मैं तारीफ कर सकती हूँ ना मैं मुझे जो अच्छा लग रहा है वो मैं बता रही हूँ जब आप खुद बनाएंगे तो आपको बता चलेगा इस पे हमने यह जो डाली है अपनी ड्रिंक ठीक है मिंट में लाजमी डालती है आप यह देख रहे हैं हमें जतनी हम सिरफ उतनी लेंगे अच्छ जी यह देखे मैं इसमें अपनी ड्रिंक डाल दिया और यह मैंने इसको मैंने जो आई से उनको मैंने पीस लिया मोटी इसलिए नहीं डालते कि आपके ग्रैंडर जो जार है उसका बेल टूट जाएगा ठीक है सोरी बलेट टूट जाएगा इसकी वज़ासे हमने इसे पीस लिया यह हम इसके डालते हैं और अब हम इसको एक दफा भी गुबारा से स्टार्ट करते हैं हमने इस पे डाल दिया अब यह हमारे ग्लासी जें ठीक है और यह देखें आप माशाला माशाला खुबसूरत कलर और दिल को भी अच्छा लग रहा है यह देखें आप माशाला माशाला कितना अच्छा माला लग रहा है देखें अभी हम इसमें लेमन डाल देंगे इसकी स्मेल भी आएगी इसमें यह हम खुबसूरती के लिए क्योंकि हमने मिंट का बनाया है तो वह भी बताएंगे कि यह हमारा मिंट का जूस बन है अब यह कितनी खुबसूरती इसमें नजर आ रही है ठीक है जी और माशाला माशाला हमारा बच भी गया तीन गिलास मन नहीं है इसमें हमने को ज्यादा नहीं किया और अलहम्दोलिल्ला यह जो भी पिएगा आप खुबसूरत लगेगा और हमारी हर चीज आओ यह देख रहे हैं कि जब कोई पिएगा तो वो उस क्यों नहीं पी सकता है कि जब उसको हर चीज उसकी आँखों को अच्छी लग रही है आप ऐसे अपने महमान के आगे जब रखेंगे जूस जूसिस लेके जाएंगे कोई गैस्ट आ रहा है कोई घर में अपने बच्चों के पास अपनी हजब जब आपके घर में कोई भी फारद है उसको जब आप यह जूस देंगे तो आप सोचें के वो कितनी खुश होंगे और यह क्यों नहीं कोई पिएगा ठंडा भी है और यह सहत के लिए भी बहुत अच्छा है आजकल जो मसले चार रहे हैं बुखार के उसमें भी आप यह पी मुझे कमेंट बाक्स में बताईगा कि आपको जूस कैसा लगा और मेरी तरफ से आपको अलाफीस बाबाए